ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है आपके अपने कार्यक्रम स्वास्थ्य संजीवनी में। और एक बार फिर से हमारे साथ स्टूडियो में है योग एवं प्राकृतिक चिकित्सक Anil Bansal जी। आप लोगों का कोई भी सवाल है जल्दी से फोन उठाइए, नंबर डायल कीजिए, नंबर आपके टीवी स्क्रीन पर बार बार आपको दिखाया जा रहा है। डॉक्टर साहब, अभी अगला एसएमएस ये हमें भेजा है रजनी जी ने और इन्होंने अपनी उम्र तो नहीं लिखी, लेकिन ये लिखती हैं कि डॉक्टर साहब इनको बिल्कुल भी इनका पढ़ाई में मन नहीं लगता, ये जब भी कुछ याद करती है तो इनको याद नहीं होता, जिस वजह से इनका मन पढ़ाई से बार बार और ज्यादा हटता जा रहा है, तो ये क्या करें?
देखो इसमें क्या होता है, सेब का जूस बहुत जबरदस्त इफेक्ट डालता है। सेब के जूस में क्योंकि मैलिक एसिड होता है, दिमाग की नसों को बहुत मजबूत कर देता है, ताकत देता है और जो भूलने की बीमारी उसको खत्म कर देता है। एक तो सेब का जूस बच्ची को लगातार पिलाए और इसको पाँच छह महीने लग के पिला देंगे तो बहुत ही अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। क्योंकि मैलिक एसिड क्या होता है, लीवर के फंक्शन में तो पाचन प्रणाली बिल्कुल ठीक रहेगा बच्चे की, पाचन प्रणाली ऐसी जबरदस्त कर देगा, बहुत ही अच्छा। और सेब का जूस क्या करता है, माइंड की नसों को तेज करता है, मजबूत करते कर देता है, तो भूलने की जो बीमारी होती है वो वैसे भी खत्म हो जाती है और बच्चे का पढ़ाई में मन लगता है। साथ में बच्चे को आप अमल की क्रिया कराएं और हो सके तो सूर्य नमस्कार, जब सूर्य निकलता है उसके सामने जाकर सूर्य नमस्कार की अगर क्रिया कर लेंगी तो बहुत ही अच्छा इंप्रूवमेंट आएगा।
जी, अब अनीता जी आपसे जानना चाहती हैं, ये लिखती हैं कि इनके सिर में बहुत ज्यादा दर्द रहता है, गैस भी बहुत ज्यादा बनती है, कई बार तो इतना ज्यादा पेन होता है कि वो बर्दाश्त नहीं होता, तो कोई एक बढ़िया सा नुस्खा ये जानना चाहती हैं।
नहीं देखो, सिर का दर्द के लिए तो वैसे तो संस्था में फोन करके जो हमारे डॉक्टर है वहां से बात करके और इसका सेट मंगा लेंगे तो सिर में दर्द नहीं रहेगा। जिनको चक्कर आते हैं वो बिल्कुल बंद होते हैं। तीन चार महीने ही करके दे ले, वैसे तो छह महीने का कोर्स कराते हैं संस्था की तरफ से, तो उसमें बहुत अच्छा आराम मिल जाता है, मतलब सिर में दर्द नहीं रहेगा और से कुछ हो, और जैसे चक्कर आते ये भी बिल्कुल बंद हो जाते हैं। अब दूसरा क्या करें, एक तो बिस्तर पर लेट जाइए, गर्दन को नीचे कर ले, सिर पे पानी डाल लें, फिर माथे पर, फिर आंखों पर, पूरा एक बाल्टी डालेंगे तो इसमें जो सिर में दर्द रहता है, जो बार बार दर्द रहता है, चिड़चिड़ापन रहता है, वो भी बिल्कुल खत्म होएगा। और सेब का जूस इनके लिए बहुत ज़बरदस्त काम करेगा, क्योंकि सेब के जूस में मैंने बताया जैसे मैलिक एसिड होने के कारण जो दिमाग की नसें उनको मजबूत करता है और लाभ देता है। तो एक तो ये करे, और दिन में छाछ का सेवन करें, हींग और जीरा डालकर, उससे कब्ज गैस नहीं बनेगी तो ऊपर की तरफ नहीं जाएगी जो सिर में दर्द करती है। और एक छोटी हड़, छोटी हड़ जो होती है वो मुंह में डाले, उसको पड़ा रहने दे, उससे कब्ज गैस ही नहीं बन पाएगी, तो वायु ऊपर की तरफ नहीं जाएगी तो गैस की बीमारी नहीं बनेगी, तो सिर में दर्द भी बिल्कुल खत्म होता चला जाएगा।
है कि मेरे सर बाल बहुत पतले हैं और झड़ते भी हैं, और दूसरा एक और है कि मेरे ब्रेस्ट जो है ना मेरे सीने से बहुत ही ज़्यादा है, उसके लिए क्या करें?
हाँ जी। हाँ, एज कितनी है, उम्र कितनी है आपकी?
पच्चीस।
पच्चीस साल। कब से प्रोग्राम देखते हो वैसे आप?
दो तीन रोज से।
कितने दिन से?
जी।
दो तीन रोज से।
दो तीन दिन से या दो तीन महीने से?
नहीं, दो तीन दिन से।
अच्छा, दो तीन दिन, अभी तो कर उपाय नहीं। एक तो क्या करे, हल्दी का दूध पीने लग जाए, उससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। और दूसरा दिन में छाछ पिए हींग और जीरा डाल के, इससे भी बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। हींग भी डालनी, जीरा भी डालना है। और जो ये पूरा शरीर ही कमजोर होने लग गया है तो ये कैल्शियम भी बढ़ाएगा और बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ेगा। और खाना खाने से पहले एक चम्मच शहद ले, खाना खाने के बाद एक चम्मच शहद ले, इससे क्या शरीर पर मजबूती आएगी, ताकत आएगी शरीर में, एनर्जी का लेवल बढ़ेगा। ये प्रयोग करें और इससे बहुत अच्छा आपको आराम मिलेगा। फिर भी ज़्यादा ही अगर प्रॉब्लम है तो फिर संस्था की तरफ से फ़ोन करके संस्था में जो संस्था में डॉक्टर है उनसे बात करके आप पूरा सेट मंगा सकते हो इसका।
जी। अनिल जी, एक चीज मैं आपसे जानना चाहूंगी, अब जब जब भी हल्दी का दूध पीने की बात होती है, बहुत से लोगों के मन में सवाल होता है कि उनको ठंडा दूध पीना है या फिर गर्म पीना है, हल्दी कितनी डालनी है, तो किस तरीके से पीना है?
हाँ जी, हाँ जी। देखो, वैसे तो शरीर का सबका अलग अलग सिस्टम होता है, फिर भी पहले दिन एक चुटकी डाले, जैसे ये चुटकी लिया आपने डाली, और गांठ वाली लिया है तो अच्छा रहेगा, क्योंकि डुप्लीकेट बहुत आती है भाई, हम ये कह सकते हैं, तो उसके कारण गांठ वाली लिया अपने घर में ही कूट ले, मिक्सी विक्सी में पीस ले अच्छी तरह, वो एक चुटकी डाले, फिर दो तीन, मतलब धीरे धीरे चौथाई चम्मच तक ले जाए। अगर किसी को बवासीर है या बीपी बढ़ जाता है तो उसको तुरंत बंद कर दे, फिर ना ले। फिर या तो जिसे को बवासीर है तो मुनक्का डाल ले, दिन में छाछ का सेवन करे, या दूध में एक नींबू निचोड़ कर पी ले जिनको बवासीर की बीमारी है, क्योंकि हल्दी क्या करती है, गर्मी थोड़ा कर देती है, तो बवासीर किसी किसी को हो जाती है या किसी को बढ़ने वाली होती है तो जल्दी दिखाई देने लग जाती है, तो वो ये उपाय कर ले। या जिनका बीपी बहुत बढ़ा रहता है, बीपी की जिनको शिकायत रहती है, वो थोड़ी सी कम मात्रा करे और अपना बीपी चेक कराता रहे। बीपी अगर बढ़े तो बिल्कुल बंद कर दे। और बीपी वाले क्या करें तो दालचीनी का सेवन करे और जो सब तरबूज होता है उसके बीज की गिरी खाएंगे तो बीपी नहीं बढ़ेगा। फिर आप हल्दी का दूध भी साथ में लेते रहे, अपना बीपी चेक कराते रहे या घर पे ही मशीन ले आए, सुबह और शाम का दोनों टाइम का चेक करें। अगर बीपी ज़्यादा तेज़ी से बढ़े तो फिर हल्दी की मात्रा कम कर दें या इसको बंद ही कर दें, ये करें। और नहीं तो आम आदमी तो कोई भी ले सकता है, सोमवार से ले डेली रात को सोते वक्त दूध के साथ।
जी, इस कार्यक्रम की पता है आपको सबसे खास बात क्या है? वो ये कि इस मंच पर आपको बहुत ही आसान से नुस्खे बताए जाते हैं, ऐसे नुस्खे जो कि आप घर में आराम से बैठे बैठाए कर सकते हैं। तो जल्दी से फोन उठाइए, नंबर डायल कीजिए अगर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है हेल्थ से जुड़ी हुई। यहाँ पर योग एवं प्राकृतिक चिकित्सक Anil Bansal जी हैं, आप उनसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। आपका फोन नहीं लग पाता, बिल्कुल भी निराश होने की जरूरत नहीं, आप एसएमएस भी कर सकते हैं। इसके लिए टाइप कीजिए JAB जब, और फिर उसे अपने नेम और अपनी प्रॉब्लम के साथ भेज दीजिए 57575 पर। अगर आप संस्था में कॉल करना चाहते हैं तो आप संस्था में भी कॉल कर सकते हैं। आपको वहां पर जो भी डॉक्टर्स हैं आपको उनसे कंसर्न करना है, या फिर आप कोई किट मंगवाना चाहते हैं तो संस्था के नंबर भी बार बार आपके टीवी स्क्रीन पर आपको दिखाए जा रहे हैं। और डॉक्टर साहब अभी एक और
बताएं जी।
हाँ सर, मैं ये कि मेरी मेरी एज थर्टी ईयर्स है और मेरे बॉडी में हालांकि मेरी हाइट बहुत कम है, पाँच फीट समथिंग कुछ है, तो मेरे वेट के हिसाब से और हाइट के हिसाब से मुझे आपसे पूछना था कि मैं उसे अपने पेट मतलब मेरी कमर में हिस्से में चर्बी दिखती है, तो उसे कम करने के लिए मैं क्या कर सकती हूँ?
सर चर्बी ज़्यादा है, चर्बी ज़्यादा है, वेट ज़्यादा है,
जी हाँ, मेरा वेट भी मेरे एज से काफ़ी ज़्यादा है, मतलब 54 हो गया है अभी।
हाइट कितनी है आपकी?
मेरी पाँच फीट दो इंच।
तो आई वेट तो ठीक ही है, वेट की तो कोई चिंता ना करें। फिर भी मुल्तानी मिट्टी का जहाँ से आपको लगता है फैट ज़्यादा है तो मुल्तानी मिट्टी का लेप लगाए नहाने से पहले, पेट पर अपना ठंडी पट्टी बांधे, इसी से आराम मिलेगा। कब से प्रोग्राम देखते हो वैसे आप?
आ, सर अभी मुझे सिर्फ दो दिन हुए।
अच्छा, दो ही दिन हुए आपको भी, चलो कोई बात नहीं। ये प्रयोग करें, इससे बहुत अच्छा आराम मिलेगा। अगर ज़्यादा ही देखो तकलीफ है तो फिर संस्था से वैदिक अमृता आप मंगा सकते हो, वो हमारी लेडी डॉक्टर से या जेंट्स डॉक्टर जो भी है उनसे आप बात करके मंगा सकते हो जी।
डॉक्टर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया है, साथ ही साथ इतनी महत्वपूर्ण जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you, thank you.
हमारी आज की पेशकश में बस इतना ही। अभी मुझे दीजिए इजाजत, आपसे फिर करेंगे मुलाकात हमारे अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार।